अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। आज मैं हरूफ तहज्जी के का जो एक हरफ है छोटी ये, उसको मैं लिखने का तरीक़ा सिखाऊंगा। आमतौर पे मुझे जो फीडबैक मिला है या ऑनलाइन ट्रेनिंग्स हैं या जिनको मैं राइटिंग सिखा रहा हूँ, तो उनकी तरफ से ये फीडबैक मिला है कि थर्टी सेवन हरूफ तहज्जी में जो सबसे ज़्यादा मुश्किल पेश आ रही है लिखने में वो है छोटी ये। तो इसका मैं कोशिश करूँगा कि एक आसान टेक्निक से आपको बता सकूँ, ताकि सभी जो है वो इसको देख लें कि छोटे ये कितनी आसानी के साथ खूबसूरत लिखा जा सकता है। तो जैसे जो छोटी ये हम ने लिखनी है उसकी ये शेप है। वैसे तो ये बड़े आसानी के साथ लिखा जा सकता है, लेकिन चूँकि इसमें मुश्किल पेश आ रही है तो मैं आपको एक टेक्निक बताता हूँ। जैसे हम अलमद आ लिखते हैं, जैसे अलिफ के ऊपर जो जो अलमद आ जो ऐसे हम लिखते हैं, इसकी जो ये शेप बनती है, ये देखें, इसको बार बार देखें, ऐसे ऐसे जो है हम लिखते हैं अलमद आ को। और अगर हम इसको उल्टा लिखना शुरू करें, उल्टा से मुराद है कि जैसे मोबाइल में हम सेल्फ़ी कोई लें तो पीछे जो उर्दू की राइटिंग या जो भी लिखा होता है वो उल्टा शो होता है। इसी तरह जैसे ए, हमने ये देखें, ये वैसे इसके थोड़ा सा ये तिरछा आएगा, अगर इसको अलमद ऐसे लिखेंगे तो ये ऐसे उल्टा आ जाएगा। एक दफ़ा फिर देखें, ये जो अलमद आ है ये सीधे वाला अलमद आ है और ये उल्टे वाला है। तो अब हमने सिर्फ अलमद आ को देखें उल्टा लिखना सीखना है। इसका थोड़ा सा ये होगा कि ये चूँकि अलमद आ अगर हम वैसे उल्टा भी लिखें तो ये इसकी ये शेप बनेगी, लेकिन ये है कि ये बनेगा इस स्टाइल का। ये देखें, ऐसे हम इसको लिखने की प्रैक्टिस करेंगे। मतलब ये है कि उल्टा अलमद आ हम जब लिख लेंगे तो जैसे फिर इसको छोटी ये को लिखना बड़ा आसान होगा। ये देखें छोटे अलमदिया अब हमने इससे छोटी या का हरफ लिखना है। तो ये देखें अलमदिया आ गया और यहाँ से आपने इसका नीचे वाला हिस्सा और इसको थोड़ा सा ऐसे करेंगे तो ये देखें कितनी आसानी के साथ छोटी ये हमने लिखने, लिख ली है। इसी तरह फिर एक दफ़ा देखें अलमदिया, ये देखें बड़ा आसान है। अलमदिया लिखें, इसके नीचे वाला हिस्सा बनाएं और इसको यहाँ से शुरू करके ऐसे आप लिख सकते हैं। एक दफ़ा फिर देख लें, ये देखें, और इस तरह बड़ी आसानी के साथ आप छोटी ये लिख सकते हैं। तो ये है कि जैसे अलमदिया हम आसानी के साथ लिख सकते हैं सीधे तरह, इसी तरह हमने उसको उल्टा लिखना है। ये वाला जो इसका हिस्सा है छोटी ये का, ये अलमद आ जो है ये इस तरह आएगा, जैसे ये देखें इस तरह। और बाकी फिर इसका जो नीचे वाला शिकम है ये हम आसानी के साथ बना सकते हैं। तो व्यूअर्स, मुझे उम्मीद है कि ये टेक्निक आपको पसंद आई होगी। सिर्फ आपने अलमदिया की प्रैक्टिस करनी है उल्टा लिखने की, उसी के बाद फिर आपने इसका नीचे वाला जो शिकम है वो बना लेना है और ऊपर से बिल्कुल सीधा ऐसे दो छोटा सा कश आप लगाएंगे तो ये छोटी है जो बड़े आसानी के साथ आप लिख सकेंगे। तो उम्मीद है आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। आपसे रिक्वेस्ट है कि चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। इंशाल्लाह अगली वीडियो में बहुत जल्द आपकी खिदमत में हाज़िर होंगे। तब तक के लिए इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफिज़।